नमस्कार दोस्तों मैं उमेश सनुडी आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल विबेग जीकेंड मैट्स क्लास में दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे C-M-Rise School जी हम, M-P-C-M-Rise School admission 2024 25 की जानकारी आज हम देखने वाले हम, अज हम देखने बाले मुदिए में मतपते सीम-Rise admission के जो आबिदन है हैना, admission है 2024 25 का वो किस प्रकार से होगा उसकी क्या process है, उसके बारे मैं आज का वीडियो में न बनाया है कि मेरके बारे मांजम जानकारी देखेंगे जहां पर जो है क्या दिया हूए SM RISE कूल एड़ीशन स्ट्थीओ 24 प्रक्रिया है उसके बारे में हम में देखेंगे कि इसकी क्या प्रक्रिया दोस्तों तो पूरा वीडियो जो है आप बिरूर देखिए तभी आपको समझ में आएगा तो यहां पर प्रक्रिया के वारे मापको देखना है तो कौन-कौन सी क्लासिस में एड़िशन होता है तो यहां पर आप देख सकते हैं सी एम राइज स्कूल में कक्छा एक कक्छा छटवी नौबी और ग्यारवी एड़िशन की जाती है अब वो इस्कूल के उपर डिपेंड करता है कि वो अभी कहा तक लब किस क्लास तक जो है वहां पर क्लासे से लगती हैं थोड़ा साब को पता करना पड़ेगा तो यहां पर आप देख सकते हैं तो फॉर्म कहां से मिलेगा विद्यालम में आब कहां से आबेदन आपको प्राप्त होगा विद्यालम है आबेदन सुरू सूला मार्च दोहजार चौबीस से प्रारंब हैं सूला मार्च दोहजार चौबीस से जो है आबेदन आपको मिलना प्रारंब हो जाएंगे अब अंतिम्तिति क्या है तो आबेदन की अंतिम्तिति 23 मार्च दोहजार 24 दोस्तो 33 मार्च दोहजार 24 तो यह रिपिखिते हैं फिर प्रवेश्च सुची प्षाक जारी कि जाएगी तो जो लिस्ट है वह जारी कर दिजाएगी 28 मार्च को जारी कर दिल दोस्तों ठीक है तो 28 Memeing को जो है वहाँ पर आपकी मेरेड लिस्ट लग जाएगी अब आगे अपन देखते हैं आगे यहां क्या है एडवीशन जो है एडवीशन फॉर्म सुल्क डाकुमेंट्स आधी की प्रक्रिया छे अपरेल दोहयार चौबिस तक होगी छे अपरेल दोहयार दोहयार चौबिस तक जो है सारे डाकुमेंट्स वैरिफिकेशन होना हैं और आखरी में यहांपर आप देख सकते हैं यहांपर आप देखिए काप्षाए02 प्रारम होजाएंगी तो इस प्रकार से चानकारी है इसका जो फॉर्म है वो आपको जो सी अम राइज्ट स्कूल एड़िशन फॉर्म 2024 कैसे भरे हाउ टू फिल MPCM राइज स्कूल एड़िशन फॉर्म 2024 तो यहां पर आपको सूची देखना है सबसे पहले उपर स्कूलों की सूची दी गई उसे देखें अब यहां पर देखें सूची जो आपको देखने के लिए description में आपको link के देदूँगा तो वो link के माध्यम से आप जो है सीम राइज स्कूल का चैन कर सकते हैं अब आप जिस स्कूल में एड़िशन का आबेदन करना चाहते हैं उसे स्कूल में उसी स्कूल में जाकर के अविदन पराप्ट करें आपको इसकूल से अविदन प पत्र compar करना हैं अगला पॉइंट क्या है है इसकूल दो आरा बताए गए प्रकार से अंतिमतितिस से पहले आविदन आपको कर देना हैं और सूची जारी सूची जारी होने के बा से स्टार्ट हो जाएंगी इसमें दोस्तों समय बहुत ही कम है जिस जिस प्रकाश से नोटी बीकेस नहीं जारी किया गया है तो सूला मार्च से जो है फॉर्म बना स्टार्ट हो रहा है और तेइस मार्च जो है क्लोजिंग डेट है तेइस मार्च के बाद जो है फॉर्म जो है झाल झाल